हे गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Gyaan IQ पर। और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ pedagogy of maths का सेकेंड पार्ट। ये आप, ये सीरीज़ पूरी pedagogy के जो है आपके सिर्फ CTET के लिए ज़रूरी नहीं है, आपके DSSSB, KVS, HTET सबकी समझ के लिए बहुत ज़रूरी है। मैथमेटिक्स pedagogy जो होती है गाइस वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके किसी भी एग्ज़ाम, टीचिंग एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से अगर देखें तो। और स्पेशली ये CTET के लिए इसलिए ज़रूरी है क्योंकि CTET के अंदर पूरा थर्टी मार्क्स का जो है इसका आ, पूरा थर्टी मार्क्स का इसका जो आपका पूरा सेक्शन आता है उसमें आपके फिफ्टीन मार्क्स तो pedagogy के होते हैं, फिफ्टीन आपके जनरल क्वेश्चंस होते हैं मैथमेटिक्स से रिलेटेड। सो गाइज इस सीरीज़ के साथ बने रहिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी करें और अगर और अपडेट्स चाहिए तो बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं। और अगर आपको आपने फर्स्ट पार्ट इसका नहीं देखा इस सीरीज़ का तो उसका जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूँगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। सो गाइज चलिए हम स्टार्ट करते हैं। और आज आपको मैं बता दूं, जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि टॉपिक फॉर टुडे, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है nature of mathematics. So maths का नेचर क्या है, किस तरह से मैथ्स वर्क कर, वर्क करता है और टीचर के लिए क्यों ज़रूरी है इसको जानना। बेसिकली देखिए टीचर को डील करना होता है ग्राउंड लेवल, लेवल पे अगर हम देखें तो बच्चे से टीचर को डील करना है, तो बच्चा किस तरह की गलतियां कर रहा है, किस तरह से उसकी समझ बन रही है या किस तरह से बच्चा सीख रहा है, ये सब टीचर के लिए बहुत ज़रूरी होता है। और इसी पर जो है आपको बहुत सारे क्वेश्चंस बहुत सारे टीचिंग exams में देखने को मिलते हैं। आपको स्टेटमेंट्स दी जाती है कि बच्चे ने ये किया, टीचर ने क्वेश्चन दिया था तो बच्चे का ये रिस्पॉन्स आया, आया तो बताइए अब टीचर को क्या करना चाहिए, या टीचर ने क्या देखा, टीचर ने ये स्ट्रैटेजी यूज़ की तो किस लिए की, क्यों की यूज़, या ये इनमें से कौन सी स्ट्रैटेजी अच्छी है या कौन सी बुरी है। इस तरह के ऑप्शंस जो हैं और क्वेश्चन जो हैं आपको मिलते रहते हैं हमेशा CTET में। और इसकी सीरीज़ मैं जल्दी शुरू करूँगी। मैं ऑलरेडी CTET, EVS के और सीडीपी के जो क्वेश्चन पेपर हैं सॉल्व वो अपलोड कर रही हूँ। धीरे धीरे मैं मैथ्स का भी स्टार्ट करूँगी क्वेश्चन पेपर सॉल्व कराना, लेकिन उससे पहले मैं चाहती हूँ कि आप पहले अच्छे तरह से pedagogy समझ लें मैथ्स की। तो चलिए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। और आज का हमारा टॉपिक जैसा आपको स्क्रीन, स्क्रीन पर दिखाई दे ही रहा होगा, नेचर ऑफ मैथमेटिक्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, uh, ये जो आपका है आपको सामने दिख रहा होगा कि बेसिकली हमारा जो टॉपिक है वो यही रहेगा, नेचर ऑफ मैथमेटिक्स है, लेकिन इसके अंदर बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो आपको जानने ज़रूरी हैं। तो मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले तो आप देखिए कि मैथमेटिक, मैथमेटिकल स्टेटमेंट्स आर अनएम्बिगुअस, ठीक है। इस अनएम्बिगुअस का मतलब क्या है वो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। ओके, आ, जैसे कि मैं आपको अगर दिखाऊं तो ये the mouse is not working right now, yes. So mathematical statements are unambiguous. तो ये अनएम्बिगुअस का मतलब क्या होता है? देखिए अनएम्बिगुअस का मतलब होता है क्लियर, मतलब स्पष्ट रूप से। तो जो मैथ्स की जितने भी स्टेटमेंट्स होती हैं वो बिल्कुल हमारी क्लियर होती हैं, ठीक है।
वो बिल्कुल क्लियर होती हैं, उनमें कोई भी अस्पष्ट अस्पष्टता नहीं होती है। मतलब ये नहीं कह सकते हम कि अगर आपने कहा कि टू प्लस टू जो है वो फोर होता है तो हम इसको रॉन्ग नहीं बोल सकते कि टू और टू जो है थ्री होगा या फिर वन होगा, ये नहीं है। तो मतलब क्लियर है कि इसका पूरा आंसर जो है एग्जैक्ट आंसर है आपका फोर ही आएगा और ये यूनिवर्सल है, ये प्रूफ है इसका, ठीक है। तो टू प्लस टू हमेशा फोर ही होगा। तो इस तरह से मैथ्स की जितनी भी स्टेटमेंट्स होती हैं या जितने भी कॉन्सेप्ट्स होते हैं वो सभी जो होते हैं आपके बिल्कुल क्लियर होते हैं, उनमें कोई भी डाउट जो है वो नहीं होता है। ओके, तो ये आपको जाननी ज़रूरी थी। उसके बाद अगर हम देखें नेक्स्ट, तो definition of any concept in mathematics और any mathematical statement is clear. तो यही मैंने आपको समझाया है कि मैथमेटिक्स में जितनी भी स्टेटमेंट्स होती हैं वो सारी आपकी क्लियर होती हैं, ठीक है। एंड प्रिसाइज, प्रिसाइज का मतलब होता है बिल्कुल सटीक, उसमें कोई भी डाउट आपको नहीं रहना चाहिए। Leaving no place of doubt, मतलब डाउट का केस रहना ही नहीं चाहिए। अगर कोई भी स्टेटमेंट या कंसेप्ट में डाउट का केस है तो वो मैथ्स मैथ्स हो ही नहीं सकता है। मतलब मैथ्स डिमांड करता है क्लैरिटी की, ठीक है, क्लैरिटी होनी चाहिए, उसमें प्रिसीजन होना चाहिए, तभी अब वो मैथमेटिकल स्टेटमेंट्स होंगी या वो मैथ्स का हिस्सा होगा। अगर उसमें थोड़ा सा भी अनक्लैरिटी है या फिर प्रिसीजन नहीं है तो यानी कि वो मैथ्स का पार्ट है ही नहीं, ठीक है। मैं कुछ आपको कुछ एग्जाम्पल देती हूँ। द डेफिनेशन ऑफ ट्राइंगल, देखिए ट्राइंगल की डेफिनेशन, ये देखिए ट्राइंगल आप सबको पता है कि तीन लाइंस जब आपस में एक दूसरे से मिलती हैं और तीन एंगल बना देती हैं, ये ट्रायंगल होता है, ठीक है। इसकी तीन साइड्स होती हैं, आप सबको पता है इस चीज़ के बारे में, ठीक है। आप इसको क्या रेक्टेंगल बोल सकते हैं, क्या आप इसको स्क्वायर बोल सकते हैं या कुछ और बोल सकते हैं? जी नहीं, आपके ट्रायंगल की डेफिनेशन कॉन्सेप्ट जो है वो बिल्कुल क्लियर है, क्लियर कट है और सबको ये पता है, यूनिवर्सल है। तो इस तरह से मैथ्स में जो स्टेटमेंट्स और डेफिनेशन होती हैं बिल्कुल क्लियर होती हैं। जैसे स्फेयर की डेफिनेशन हो गई या फिर आपकी क्वाड्रिलेटरल की डेफिनेशन हो गई, चतुर्भुज की डेफिनेशन हो गई, तो ये सारी चीज़ें जो है क्लियर होती हैं और प्रिसाइज होती हैं। तो ये मैथ्स का जो है एक नेचर है, ये आपको याद रखना है कि मैथमेटिकल स्टेटमेंट्स आर अनएम्बिगुअस या फिर आप क्लियर कह सकते हैं। अनएम्बिगुअस का मतलब क्लियर होता है। ओके, हिंदी मीडियम के लिए मैं बताना चाहूँगी कि जो मैथ्स में यानी कि गणित की जितनी भी आपकी धारणाएं होती हैं, आपके कंसेप्ट्स होते हैं, जितने भी आपकी परिभाषाएं होती हैं, वो सब स्पष्ट होती हैं, उनमें कोई भी डाउट नहीं होता है। ओके, तो आई होप कि आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। अब हम नेक्स्ट देखेंगे और जानेंगे कि क्या है। सो नेक्स्ट है truth is only a matter of consistency, कि जो ट्रुथ है वो मैटर ऑफ कंसिस्टेंसी और लॉजिक का काम है। ट्रुथ जो होता है, देखिए यहाँ पे ट्रुथ का मतलब क्या होता है, सबको पता है ट्रुथ का मतलब क्या है, सच। यानी कि मैथ्स में जो है सच की बात होती है बेसिकली, और वो निकलता कैसे है, कंसिस्टेंसी है और लॉजिक है। अगर आपकी स्टेटमेंट्स में लॉजिक है और कंसिस्टेंसी भी है तो आप वो जो है ट्रुथ का क्राइटेरिया बन जाता है, और यही नेचर है मैथ्स का। तो मैथ्स में कंसिस्टेंसी होनी चाहिए, लॉजिक भी होना चाहिए, उसमें लॉजिकल स्टेटमेंट्स होनी चाहिए, और जो आप प्रूफ करना चाहते हैं उसमें कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। विदाउट कंसिस्टेंसी आप उसको प्रूफ नहीं कर सकते। कंसिस्टेंसी का मतलब यहाँ पे क्या है, सपोज आपने जैसे कि मैं कुछ एग्जाम्पल मैंने लिखे हुए हैं, इनसे समझाती हूँ आपको। जैसे कि five divides fifteen without leaving any remainder. तो अगर आप पाँच पंद्रह को जो है आप पाँच से डिवाइड करेंगे तो आपका पूरा पूरा डिवीजन हो जाएगा और रिमाइंडर यहाँ पे आपका होगा ज़ीरो। तो ये कहते हैं ये स्टेटमेंट, तो ये फिक्स है। अब आप इसको प्रूफ कैसे करोगे? अगर आप मान लो बहुत सारी चीज़ें इकट्ठी करते हो, सपोज़ आपने बॉल्स इकट्ठी कर ली, ठीक है, आपने बॉल्स का सेट ले लिया, आपने एक जगह बॉल्स का सेट ले लिया, ठीक है, एक जगह आपने स्टिक्स का सेट ले लिया, एक जगह आपने पेंसिल्स का सेट ले लिया, तो इन इनके पंद्रह पंद्रह सेट ले लीजिए, ठीक है, और इनको फाइव मतलब पाँच हिस्सों में इनको डिवाइड कर दीजिए। आप जब इन पंद्रह बॉल के सेट को या पंद्रह लकड़ियों के सेट को या पंद्रह पेंसिल के सेट को पाँच पाँच हिस्सों में डिवाइड करेंगे तो आप देखेंगे थ्री थ्री के ऐसे सेट बन जाएंगे, ठीक है। हर सेट में तीन तीन चीज़ें होंगी, तीन तीन चीज़ें होंगी हर सेट में। तो ये क्या दर्शा रहा है? ये दर्शा रहा है कि जो पंद्रह है उससे पाँच जो है हमेशा डिवाइड होता है, कोई भी रिमाइंडर इसमें नहीं बचता है, ठीक है। तो यानी कि आपकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। अब पंद्रह पंद्रह का आप कोई भी सेट उठा लीजिए, आप किसी भी चीज़ का सेट उठा लीजिए, तो ये कंसिस्टेंसी जो है ये मेंटेन रहेगी, ठीक है। और ये लॉजिकल भी है क्योंकि आप लॉजिकली इसमें दिखा रहे हैं, प्रूफ कर रहे हैं आप कि आपने तीन तीन चीज़ों को डिवाइड किया, तो ये टोटल जो है पांच बार डिवाइड किया आपने तो ये पंद्रह बन रहा है और यहाँ पर कोई भी चीज़ जो है आपकी बच नहीं रही है। चीज़ देखिए रिमाइंडर क्या होता है, अगर मैं पंद्रह बाय पंद्रह को सिर्फ पाँच से डिवाइड करूँ तो ये तो बहुत मैकेनिकल हो गया, ये तो आपने सिस्टम ऑफ सिंबल्स का यूज़ कर लिया और आपने ये कर दिया। लेकिन अगर हम बात करें चीज़ों की, ठीक है, अगर हम चीज़ों की बात करें और पंद्रह बाय पंद्रह डिवाइडेड बाय पाँच की स्टेटमेंट को देखें तो इसका मतलब ये है कि कोई भी पंद्रह चीज़ें अगर आपने पाँच हिस्सों में बांट दी हैं, ठीक है, दोबारा सुनिएगा, कोई भी पंद्रह चीज़ें आपने ली और वो पांच हिस्सों में बांट दी, तो क्या आपके पास कोई भी चीज़ बचेगी? आपके पास ज़ीरो, मतलब कोई भी चीज़ आपके पास नहीं बचेगी। इसका मतलब है कि रिमाइंडर जो है वो ज़ीरो रहेगा। तो ये स्टेटमेंट आपकी ट्रुथ होगी, ठीक है, ये प्रूफ है। अगर कोई भी ऐसा केस होता जहाँ पर ये डिसप्रूव हो जाती बात, तो यानी कि ये आपका ट्रुथ नहीं होता, तो यानी कि इस बात में सच्चाई भी है, कंसिस्टेंसी भी है, लॉजिक भी है, तो ये आपकी मैथ्स की स्टेटमेंट है। उसके बाद if you add two odd numbers you will always get even number, ठीक है, कोई भी दो ऑड नंबर आप लेते हैं, ठीक है, सपोज मैंने थ्री प्लस में सेवन ले लिया, टेन आया, टू प्लस में sorry two is even, one plus में फाइव ले लिया, सिक्स आया, इलेवन प्लस में मैंने थ्री ले लिया, फोर्टीन आया, ठीक है। तो आप जितने भी सेट्स लेंगे ऑड नंबर के, ऑड नंबर के आप जितने भी सेट्स लेंगे आपका हमेशा रिजल्ट जो होगा वो पॉजिटिव होगा, ठीक है। पॉजिटिव, जिसको ऑड और इवन नंबर का मतलब नहीं पता, मैं बता देती हूँ एक बार। जो नंबर जो हैं, जो नंबर जो हैं वो डिवाइड हो जाते हैं टू से, ठीक है, कंप्लीटली डिवाइड हो जाते हैं टू से, वो क्या होते हैं आपके इवन नंबर्स होते हैं। और जो टू से डिवाइड नहीं होते वो आपके क्या होते हैं, ऑड नंबर्स होते हैं, ठीक है। बस ये डिफरेंस है, आपको ये चीज़ याद रखना है, बस ये एक सिंपल सा डिफरेंस है। अगर आप एक और चीज़ लेंगे तो वन थ्री फाइव सेवन नाइन एक ये लॉजिक भी है कि जिन भी नंबर्स के पीछे ये आते हैं ये सारे आपके हो जाएंगे ऑड नंबर, जिनको ऑड और इवन का कंसेप्ट अच्छी तरह से क्लियर नहीं है। और जिनके पीछे ज़ीरो टू फोर सिक्स और एट होगा ये आपके होंगे इवन नंबर। तो ये है, वैसे बेसिकली यही है कि इवन नंबर वो होता है जिसको आप दो भागों में मतलब बांट सकते हो, मतलब दो से वो जो डिविजिबल टर्म्स होती हैं उनको हम इवन नंबर्स बोलते हैं, ठीक है। तो ये आपको क्लियर हो गया होगा आई थिंक कि मैथ्स में ट्रुथ की बहुत वैल्यू है, साथ ही साथ कंसिस्टेंसी की वैल्यू है कि लगातार आपका जो आंसर है वो बिल्कुल सही आना चाहिए, प्लस आपकी जो बात है उसमें लॉजिक भी होना चाहिए। विदाउट लॉजिकल या विदाउट किसी भी क्राइटेरिया के आप उसको साबित नहीं कर सकते हैं। तो ये थी दूसरी स्टेटमेंट जो मैंने आपको बताई मैथ्स के बारे में। तो अब नेक्स्ट हम देखते हैं, देखिए अब ये नेक्स्ट आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, नेचर ऑफ मैथमेटिक्स में एक और चीज़ आपको देखनी है कि टू टाइप्स ऑफ लॉजिक होता है that we use in maths. हम मैथ्स में दो तरह के लॉजिक यूज़ करते हैं, एक तो आपका है इंडक्टिव लॉजिक और एक आपका डिडक्टिव लॉजिक। जो ये इंडक्टिव लॉजिक होता है ये क्या होता है, अगर आपने साइको में भी पढ़ा होगा इंडक्टिव रीजनिंग डिडक्टिव रीजनिंग, ये सेम ही चीज़ है, ठीक है। जब आप एग्जाम्पल से, ठीक है, सपोज आप एग्जाम्पल से आप रूल की तरफ जाते हैं तो ये आपका हो जाता है इंडक्टिव रीजनिंग, ठीक है। लेकिन जब डिडक्टिव का मतलब क्या है, आप रूल से ही एग्जाम्पल्स सॉल्व कर रहे हैं तो उसको हम डिडक्टिव बोल देते हैं, ठीक है। सपोज अगर मैं आपको इसमें एग्जाम्पल दूं तो इसमें एक एग्जाम्पल मैं आपको देना चाहूँगी, जैसे कि सपोज राम है, ठीक है, राम एक लड़का है और राम जो है, अगर मैं कहती हूँ कि राम इज़, यानी मैं कहती हूँ ऑल मैन आर मॉर्टल, ठीक है, ऑल मैन आर मॉर्टल, सभी मॉर्टल हैं, ठीक है, and Ram is a man, Ram is a man, ठीक है। तो इस स्टेटमेंट से आपने क्या डिड्यूस किया कि हमें पता है कि सारे मैन जो हैं वो मॉर्टल हैं, ठीक है। तो राम क्या होगा, राम एक आदमी है, तो राम क्या होगा, राम भी मॉर्टल होगा, ठीक है। तो आपने ये जो जनरल चीज़ थी इससे जो है ये एग्जाम्पल जो है आपने डिड्यूस कर लिया, तो इसको हम बोलते हैं डिडक्टिव रीजनिंग, ओके। यहाँ पे एक जनरल रूल था कि सारे मैन जो हैं वो मॉर्टल हैं, ठीक है। उसके बाद राम भी एक मैन है, या फिर मैं कहूँ रोहन एक मैन है, या फिर मैं कहूँ कार्तिक इज ए मैन, तो हम कहेंगे कि रोहन, राम और कार्तिक आर ऑल्सो मॉर्टल, क्योंकि ऑल मैन आर मॉर्टल, ठीक है। या फिर पाइथागोरस की थ्योरम बताती हमने कि आपका जो हाइपोटेनस होता है उसका अगर हम स्क्वायर करेंगे, ठीक है, तो वो होगा आपका बेस प्लस हाइट के स्क्वायर के बराबर होगा, स्क्वायर का जो सम होगा उसके बराबर होगा। तो उससे आप एग्जाम्पल सोल्व कर रहे हैं, मतलब फॉर्मूला आपको मिल गया, उसके बाद आप क्वेश्चन सोल्व कर रहे हैं, तो उसको भी हम क्या बोलते हैं, डिडक्टिव रीजनिंग बोलते हैं। तो ये हो गई डिडक्टिव रीजनिंग, ठीक है। अगर हम बात करें अब इंडक्टिव रीजनिंग की, तो इसमें हम पहले एग्जाम्पल्स पर ध्यान देते हैं, ठीक है। मैं आपको एग्जाम्पल बताऊंगी एक बार प्रूफ करने के लिए इसका इंडक्टिव रीजनिंग का कैसे होता है, ठीक है। एक सिंपल एग्जांपल लेती हूँ आपको, मैथ्स का नहीं लेती, एक सिंपल लेती हूँ बिल्कुल, कि आपने सपोज आपने एक डॉग देखा, ठीक है, सपोज एक बच्चे ने एक डॉग देखा या आपने देखा, उसने देखा कि डॉग की टेल है, ओके।
डॉग की टेल है। उसके बाद जो है उसने कोई दूसरा डॉग डॉग देखा, ठीक है, दूसरे डॉग की भी टेल थी, ठीक है। अब तीसरा देखा उसकी भी टेल थी, चौथा देखा उसकी भी टेल थी, पांचवा देखा उसका भी उसकी भी टेल थी। तो उसने आइडिया लगा लिया कि भाई जितने भी डॉग होते हैं ना सबकी टेल होती है, ठीक है। उसने क्योंकि एग्जाम्पल देखे बहुत सारे, ठीक है, उसके पास एक जनरल स्टेटमेंट आ गई कि जितने भी डॉग होते हैं, जितने भी हमारे डॉग हैं, उन सबकी जो है टेल होती है। तो ये इसने क्या किया, एक जनरल रूल बना दिया। लेकिन इसमें स्कोप होता है, तो ये इंडक्टिव रीजनिंग है, ठीक है, और डिडक्टिव मैंने आपको समझाई। तो ये जो डॉग वाला एग्जाम्पल दिया ये आपका डिडक्टिव रीजनिंग का एग्जाम्पल है, ठीक है। तो जो but mathematics needs to use a form of logic that will prove a statement for all the cases. लेकिन हमें मैथ्स में ऐसी स्टेटमेंट की, एक ऐसे लॉजिक की ज़रूरत होती है जो सभी स्टेटमेंट्स को जो है prove a statement for all the cases, मतलब सारे केसेस में वो स्टेटमेंट जो भी आपकी है, जैसे मैंने डॉग वाला बताया, तो वो आपकी प्रूव होनी चाहिए। Hence it uses a particular form of inductive logic. तो ये particular form of inductive use logic का यूज़ करता है and it is called mathematic mathematical induction. तो इसमें इंडक्टिव लॉजिक का यूज़ होता है और इसको बोलते हैं मैथमेटिकल इंडक्शन। तो क्वेश्चन यहाँ पे आपका ये भी बन सकता है कि मैथमेटिकल इंडक्शन में क्या यूज़ होता है, तो इंडक्शन है तो ऑब्वियसली यहाँ पे इंडक्टिव रीजनिंग है, मतलब एग्जाम्पल के थ्रू हम जो है काफ़ी स्टेटमेंट्स के थ्रू हम एक रूल पर पहुंचते हैं, ठीक है। तो मैथ्स में जनरली ये चीज़ फॉलो होती है, ठीक है। जनरली इसने बोला है कि पर्टिकुलर फॉर्म में देखें तो हम मैथ्स में ये फॉलो होता है, लेकिन दोनों ही जो एग्जाम्पल हैं आपके, ये इंडक्टिव और डिडक्टिव रीजनिंग दोनों ही मैथ्स में यूज़ होती हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन कभी आए आपके सामने कि कौन सी जो रीजनिंग है वो मैथ्स में यूज़ होती है, तो दोनों ही यूज़ होती है, इंडक्टिव लॉजिक भी यूज़ होता है और डिडक्टिव भी यूज़ होता है। To disprove disprove a statement we need just one example. अब जैसे मैंने डॉग का आपको एग्जाम्पल दिया, ठीक है, अब डॉग तो एक जनरल एग्जाम्पल दिया था मैंने, मैथ्स का एग्जाम्पल नहीं है। मैथ्स में ऑब्वियसली फार्मूले होते हैं, जैसे कहते हैं ना कि sum of sum of n positive numbers जो होगा ये होता है n n plus one upon में टू, ये आपका पॉजिटिव जो जितना भी सम ऑफ पॉजिटिव इंटीजर्स होते हैं उनका सम होता है ये, ठीक है। तो ये मैथ्स का एक एक तरह से इंडक्टिव लॉजिक है। उसके बाद अगर हम बात करें इसकी मैथमेटिकल इंडक्शन की, जो मैंने डॉग वाली बात की है, तो अगर एक बच्चे ने एक भी ऐसा डॉग दे, देख लिया जिसकी पूंछ नहीं है, तो आपकी ये स्टेटमेंट बिल्कुल डिसअप्रूव हो जाएगी कि सारे डॉग्स की जो है टेल होती है। तो मतलब मैथ्स में जो स्टेटमेंट है सारे केसेस में वो स्टेटमेंट जो है लागू होनी चाहिए उस बात के ऊपर, तभी हम कह सकते हैं कि मैथ्स का जो नेचर है इसको हम ऐसे जज कर सकते हैं कि हाँ भाई ये मैथ्स है। अगर सारी स्टेटमेंट्स प्रूफ हो रही हैं, हर केस में प्रूफ हो रही हैं, जो भी हमारा सैम्पल केस है हर चीज़ में प्रूफ हो रही हैं, तो हम कह सकते हैं कि हाँ वो जो है मैथमेटिकल स्टेटमेंट है। अब अगर हम नेक्स्ट चीज़ देखें कि यूज़ ऑफ सिंबल्स, तो मैथ्स में जो है सिंबल्स का यूज़ होता है, ठीक है। अगर मैं कहूँ फाइव है या सिक्स है या सेवन है, ये सारे आपके सिंबल्स हैं, ठीक है। या फिर ये मैं डिवीज़न का सिंबल बता दूँ, ये मैं मल्टीप्लिकेशन का सिंबल बता दूँ, ये प्लस का बता दूँ, ये माइनस का, ये सारा सिंबल का एक रिलेशनशिप है जो मैथ्स में फॉलो होता है। अब सिंबल्स की यूज़ क्यों होती है हमें मैथ्स में? देखिए, अगर आप सिर्फ कहानियों पे, कथाओं पे या स्टेटमेंट्स पे जाएंगे तो मैथ्स बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है मैथ्स बहुत बहुत ही वास्ट है। तो एक तरह से आपकी कैलकुलेशंस को, आपके एल्गोरिथम लगाने के लिए बेसिकली ना, एल्गोरिथम आपको पता है कि जैसे प्लस माइन प्लस का एक तरीका होता है, ऐसे डिवीजन का एक मेथड बताया जाता है आपको, ये वाला डिवीजन का मेथड हो गया, या मल्टीप्लिकेशन का ये जो मेथड है, ये सब एल्गोरिथम है। एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होता है किसी क्वेश्चन को सोल्व करने का, हम उसी को एल्गोरिथम बोलते हैं। तो एल्गोरिथम में हमें इनके सिम्बल्स की ज़रूरत होती है, तो एल्गोरिथम के थ्रू एक तो क्वेश्चन आपके सोल्व हो जाते हैं जल्दी, तो मैथ्स में जो है सिम्बल्स का बहुत अच्छा यूज़ है। और आ, मतलब जितने भी ऑपरेशन हैं आपको सोल्व करने हैं तो जो ये सिम्बॉलिक नोटेशन होती है मैथ्स में, ये आपकी बहुत ही हेल्प करती है इस चीज़ में, इसलिए हम मैथ्स में सिंबल का यूज़ करते हैं, ठीक है। लेकिन अब टीचर के लिए यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट है, टीचर के लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट है कि वो जो है केवल मैकेनिकल वे से ना पढ़ाए कि आपने बता दिया कि हाँ भाई फाइव टू फाइव को अगर आपको डिवाइड करना है तो ये लो फाइव रहा और आपने यहाँ से डिवीज़न कर देना है पूरा, ठीक है। तो ये अगर आप सिर्फ डायरेक्ट ये तरीका बताएंगे बच्चों को, इसके थ्रू बताएंगे पढ़ाएंगे, तो आप देखेंगे कि बच्चे कभी भी मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट्स को नहीं सीख पाएंगे। ये जो एल्गोरिथम होता है ये हेल्पफुल होता है, लेकिन इससे पहले आपको कंसेप्ट क्लियर कराना ज़रूरी है। फॉर एग्जाम्पल जैसे पियाजे ने बोला था कि जो कंक्रीट ऑपरेशन स्टेज होती है उसमें हम थोड़ा सा कंक्रीट एक्सपीरियंस देते हैं बच्चे को, ठीक है। सपोज आप डिवीजन का कंसेप्ट सिखा रहे हैं तो चीज़ें बच्चों को प्रोवाइड करनी स्टार्ट कीजिए, ठीक है। कुछ ग्रुप्स ऑफ ऑब्जेक्ट लीजिए, उनको बच्चों में बांटिए, बच्चों को कहिए कि आपस में बांटो, इस तरह से आपको मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट जो है सिखाना चाहिए। तो डायरेक्ट एल्गोरिथम पे बिल्कुल भी टीचर को डिपेंडेंट नहीं रहना चाहिए, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं, एल्गोरिथम तो सीख लेते हैं, रट्टा मार लेते हैं कि कैसे एल्गोरिथम यूज़ हुआ है, लेकिन एल्गोरिथम में ये यूज़ क्यों हुआ ये समझ नहीं पाते। एक छोटा सा एग्जाम्पल दूंगी, कई बच्चे ये मिस्टेक करते हैं, ट्वेंटी वन को अगर हमें टू में प्लस करना है तो बच्चे इधर प्लस करते हैं, ठीक है, इधर प्लस कर देते हैं, वो इस टू के प्लेस वैल्यू और ट्वेंटी वन में इस वन का प्लेस वैल्यू और टू का प्लेस वैल्यू समझ नहीं पाते हैं। ये मैं एक जनरल बात बता रही हूँ कि बच्चे क्या मिस्टेक करते हैं, तो ये चीज़ें जो है समझानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है टीचर को एल्गोरिथम सिखाने से पहले, ठीक है। तो ये आपको भी ध्यान रखना है कि जब भी क्वेश्चन एग्जाम में आए ऐसा तो हमेशा कॉन्सेप्ट क्लियर, क्लियर क्लैरिफिकेशन ज़रूरी है ज़्यादा। अब देखिए, maths deal with abstract ideas and concepts and for communicating them effectively we need to use common system of notation. मैंने यही बात बताई है कि अगर आपको एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज़ सिखाने हैं, जैसे मैथ्स में सब कुछ एब्स्ट्रैक्शन का ही खेल है, पहले कंक्रीट होता है लेकिन धीरे धीरे आपको एब्स्ट्रैक्शन लानी ही पड़ेगी, एब्स्ट्रैक्शन डेवलप होगी तभी आप मैथ्स को समझ सकते हैं पूरा। और concept and for communicating them efficiently, अगर आपको अच्छे से कम्युनिकेट करना है तो हमें इस सिंबल ऑफ नोटेशन की ज़रूरत बहुत ज़्यादा पड़ती है। तो ये तो आपको पता ही है कि मैथ्स में सिंबल का यूज़ कितना ज़रूरी होता है, जैसे ज़ीरो हो गया, वन हो गया, ये नंबर सिस्टम हमारे पास नहीं होता ये वाला, तो आप कैसे समझते हैं इन नंबर्स को, ठीक है। तो सिंबल्स जो है वो होने बहुत ज़रूरी है। आप हर बार ये नहीं कह सकते कि एक चीज़ हो गई, दो चीज़ हो गई, इन दोनों को मिला दो तो ये दो चीज़ बन गई, ये एक है, ये दो है, ये तीन है, इन तीनों को मिलाओ तो ये तीन चीज़ मिल गई। तो आपको ये जो थ्री का सिंबल है या टू का सिंबल है, इसकी ज़रूरत है आपको बच्चों को एफिशिएंटली सिखाने के लिए। तो यानी कि सिंबल का यूज़ भी मैथ्स में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, तो ये था आपका मैथमेटिकल सिंबल्स के बारे में।
अगर हम अब नेक्स्ट चीज़ की बात करें तो कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। तो आप इन स्टेटमेंट को देखिए, several circles can be drawn through a point, ठीक है। एक पॉइंट से जो है, सपोज एक पॉइंट है, ठीक है, इससे बहुत सारे सर्कल जो है ड्रॉ किए जा सकते हैं, ठीक है, इन्फिनिटिव टाइम, मतलब कितने भी आप ड्रॉ कर सकते हैं, आप चाहें तो कैसे भी ड्रॉ कर सकते हैं इस एक पॉइंट से, ये जो एक पॉइंट था, ओके। लेकिन अगर आप सामने दो पॉइंट दे दिए, ठीक है, तो आप यहाँ से कितने सर्कल ड्रॉ कर पाएंगे, या फिर आपके सामने तीन पॉइंट दे दिए, ठीक है, ये तीन पॉइंट दे दिए, तो इन तीन पॉइंट से आप कितने सर्कल ड्रॉ कर पाएंगे। तो ये स्टेटमेंट है, आप इस स्टेटमेंट को जस्ट समझिए, ठीक है। एक पॉइंट से ड्रॉ करना था तो हमारे पास बहुत सारे थे, मतलब सेवरल सर्कल्स, यानी कि बहुत सारे सर्कल्स आप एक पॉइंट से ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन आप how many can be drawn through two points और थ्री पॉइंट्स, आप ये क्वेश्चन बच्चे से पूछिए, देखेंगे बच्चे क्या रिस्पॉन्स देंगे। खैर ये क्वेश्चन अच्छा है, लेकिन आप पूछेंगे तो आपको डिफरेंट डिफरेंट वो मिलेंगे। अब देखिए, mathematical problems improve one's ability. अब इस क्वेश्चन के बेस पर मैं बताती हूँ आपको कि मैथमेटिकल जो प्रॉब्लम्स होती है, जैसे ये भी एक मैथमेटिकल प्रॉब्लम है, ठीक है, इस ये हमारी क्या चीज़ प्रूव करती है, ये बच्चे में क्या चीज़ प्रूव करती है। एक तो वंस एबिलिटी टू, अगर ये चीज़ें बच्चों मैथमेटिकल एबिलिटी अगर बच्चे के अंदर डेवलप करनी है तो उसको क्या क्या चीज़ें आनी चाहिए। तो देखिए थिंक प्रिसाइजली, अभी मैंने नेचर ऑफ मैथमेटिक्स में बात किया कि प्रिसीजन होना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपने दो पॉइंट बना दिए और आप कह रहे हो कि जी यहाँ से तो हम कम से कम सौ सर्कल बना लेंगे, लेकिन आपको प्रूफ करना ज़रूरी है कि इस दो पॉइंट से सर्कल कैसे बने, ठीक है। तो प्रिसीजन होना चाहिए। आर्टिकुलेट एक्यूरेटली, तो ये दोनों बात बिल्कुल सेम है कि आपको उसको बिल्कुल एक्यूरेट तरीके से, बिल्कुल सटीक तरीके से, बिल्कुल सही तरीके से आपको उसको आर्टिकुलेट करना आना चाहिए। उसके बाद लॉजिकल भी होना चाहिए उसके अंदर, ठीक है। जैसे कि हम कहते हैं कि दो सर्कल बनेंगे तो भाई एक ये पॉइंट हो गया, एक ये पॉइंट हो गया, हम इन दोनों पॉइंट को लेकर सर्कल बना सकते हैं, ठीक है। तो ये लॉजिकली हमने थिंक कर लिया। नेक्स्ट, लुक फॉर पैटर्न्स और रिलेशनशिप। और नम मतलब मैथ्स में एक पैटर्न फॉलो हो जाता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं एग्जांपल दूं, वन के बाद टू आया, टू के बाद थ्री आया, थ्री के बाद फोर आया, तो टू क्या है, वन प्लस वन, उसके बाद थ्री क्या है, टू प्लस वन, फोर क्या है, थ्री प्लस वन। मतलब पहले वाले नंबर में अगर हम एक एक जोड़ते जाएं तो आपकी काउंटिंग बढ़ती चली जाती है, ठीक है। तो ये एक पैटर्न फॉलो हो गया। ऐसे ही ऑड नंबर इवन नंबर में पैटर्न होता है, दो चार छः आठ, यहाँ पे plus two plus two plus two करके एक पैटर्न फॉलो हो गया, ठीक है। उसके बाद अगर हम ऑड नंबर की बात करें तो वन थ्री फाइव सेवन, तो यहाँ भी एक पैटर्न फॉलो हो गया, ठीक है। इवन नंबर्स में भी हमने वो पैटर्न देखा, फिर हमने ऑड नंबर में पैटर्न देखा। तो इस तरह से पैटर्न्स और रिलेशनशिप जो है मैथ्स में निकल के आती हैं। जैसे आपको मैं राइट एंगल ट्राइंगल का मैंने बताया आपको, हाइपोटेनस का, for example this is A, this is B and this is C, ठीक है। तो हमें पता है कि ए का स्क्वायर किसके बराबर होता है, बी का स्क्वायर प्लस में सी का स्क्वायर। तो ये एक रिलेशनशिप है, ठीक है, जो हमने निकाला है, प्रूफ कर करके निकाला है, ठीक है। तो हाइपोटेनस ये थ्योरम हो गया, जितनी भी चीज़ होगी उन सब में एक पैटर्न्स और रिलेशनशिप होता है, ठीक है। तो ये जानना बहुत ज़रूरी है। ये एक तरह से मैंने आपको जस्ट बताया है।
कि आपको मैथमेटिकल प्रॉब्लम्स जो हैं एक इंसान में क्या क्या चीज़ें डेवलप करती हैं, वो उनको प्रिसाइजली सोचने में हेल्प करती हैं, एक्यूरेटली सोचने में हेल्प करती हैं, लॉजिकली सोचने में हेल्प करती हैं, उनको पैटर्न और रिलेशनशिप फाइंड करने में हेल्प करती हैं। तो आपको नहीं लगता कि ये सारी चीज़ें जो हैं बच्चे में भी डेवलप होती हैं? अगर बच्चे को मैथ से प्यार हो जाए और बच्चा एक इंजॉयबल, एक अच्छे वे में अगर उसको मैथ सिखाया जाए तो उसमें भी ये सारी चीज़ें जो हैं डेवलप हो जाती हैं। ठीक है, तो ये था आज का हमारा कंसेप्ट। सो गाइज, मैंने आज सिर्फ डिस्कस किया है मैथ्स के कंसेप्ट्स। ठीक है, अगर आपको पता है कि सिंबल्स का यूज़ होता है, प्रिसीजन होता है, तो ये चीज़ें आपको काफ़ी हेल्प करेंगी pedagogy में। और अगले पार्ट में हम अगली चीज़ें डिस्कस करेंगे। बेसिकली अगले पार्ट में हम डिस-, अ, मैं अभी से बता देती हूँ, अगले पार्ट में हम डिस्कस करेंगे कि बच्चे किस तरह से सोचते हैं या बच्चे किस तरह से जो है रीजनिंग करते हैं या फिर मैथ्स में उनकी जो लर्निंग होती है वो किस तरह से होती है, ये हम अगले पार्ट में डिस्कस करेंगे। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको और अपडेट्स जो है मिल जाए, और बेल आइकन भी ज़रूर दबाएँ। And thank you for watching Gyaan IQ.